हाँ जी स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ए लेवल्स का एक पास पेपर है मई 2012 पेपर 43 का Question 3 वो डिस्कस करूँगा। और इस Question में मेनली आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट्स जो है वो बनाने हैं और कुछ दूसरी चीज़ें हैं दूसरे चैप्टर से रेलेवेंट सच एज रेशो से relevant, but mainly cash flows का ये सवाल है। तो सवाल को मैं सॉल्व करता हूँ, आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ और आप लोगों को अगर कोई क्वेरी होगी तो आप मुझे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं और इस सवाल की पीडीएफ और आंसर फाइल और एक्सेल फाइल भी ले सकते हैं। देखिए सवाल को अगर रीड करते हैं तो बोलता है Smelbo Smagens PLC has been manufacturing cutlery for many years, it provided the following financial statements. अच्छा, ये बात याद रहे कि इस लेक्चर से पहले जो मैंने कैश फ्लोज का बेसिक लेक्चर बनाया है, लाजमी तौर पर आपने वो देखा हुआ हो, क्योंकि इस लेक्चर में मैं आपसे कॉन्सेप्ट डिस्कस नहीं करूँगा, रादर सिर्फ सवाल सॉल्व करूँगा। Statement of financial position at 30 April 2012 and 2011, दोनों सालों की स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशंस हमें दी हुई हैं। और इसके बाद इनकम स्टेटमेंट है हमारे पास for the year ended 30 April 2012, उसमें रेवेन्यू है, कॉस्ट ऑफ सेल्स है, ग्रॉस प्रॉफिट है, सारी चीज़ें दी हुई हैं। फिर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है और रिक्वायरमेंट अगर हम देखते हैं ना, तो पहली रिक्वायरमेंट है prepare a statement to show the net cash flow from operating activities. हमें एक स्टेटमेंट बनाना है और उस स्टेटमेंट में हमें क्या बताना है, उस स्टेटमेंट में हमें बताना है net cash flow from operating activities. Cash flow statements का फॉर्मेट आप लोगों के पास होना चाहिए, वो फॉर्मेट मैंने आप लोगों को दिया हुआ है। इस स्पेसिफिक Question की PDF file, answer file, Excel file चाहिए हो तो भी आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं और बेसिक लेक्चर आपने देखा हुआ हो। अच्छा, मैं फॉर्मेटिंग का ज़्यादा ख्याल नहीं रखूँगा, लेकिन मैं सिर्फ सवाल सॉल्व करूँगा। देखिए पार्ट ए जो है ना, इस पर आपसे वो कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाने को नहीं पूछ रहा। कैश फ्लो स्टेटमेंट हमें पार्ट बी में बनाना है। पार्ट बी देखें, prepare a statement of cash flows for the year ended 30 April 2012 in accordance with IAS 7 international accounting standard number 7। Part A में हमसे वो पूछ रहा है कि आप ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ जो हैं उससे जो नेट कैश फ्लोज आए हैं ना वो बनाओ। ये हमारे कैश फ्लो स्टेटमेंट का एक पर्टिकुलर हिस्सा होता है और एज़ पर फॉर्मेट हम चलते हैं तो हम करते क्या हैं कि हम जो है वो सबसे पहले प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस लिखेंगे। प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस, अच्छा जी, प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस, ऑपरेशंस से जो प्रॉफिट मिला है हमें इनकम स्टेटमेंट में मिल जाएगा। इनकम स्टेटमेंट में प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस है 34548, ठीक है, 34548 ये हमारा प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशंस है 34548, सही है, 34548। इसमें हम अगर कोई नॉन कैश एक्सपेंस है उसको ऐड करेंगे। नॉन कैश एक्सपेंस की एग्जांपल मैंने आप लोगों को डेप्रिसिएशन दी हुई है। Depreciation is a non cash expense because depreciation की किसी किस्म की कोई पेमेंट नहीं होती है, तो हम ऐड कर देंगे इसमें अगर कोई डेप्रिसिएशन है तो।
अब डेप्रिसिएशन की हमें वर्किंग करनी पड़ेगी और डेप्रिसिएशन की अमाउंट देखनी पड़ेगी कि कितनी है। देखिए सवाल में हमारे पास नॉन करंट एसेट्स में प्लांट एंड मशीनरी 82,500 और 64,900 पे दिए हुए हैं। ऑफिस इक्विपमेंट 34519 और 38355, ये दो वैल्यूज़ ऑफिस इक्विपमेंट की दी हुई है। अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ पर हमारे पास डेप्रिसिएशन अलग से पी एन एल में नहीं है। हम एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखते हैं। एडिशनल इन्फॉर्मेशन नंबर वन है the debentures were redeemed at par. Additional information number two है plant and machinery costing 27,500 was sold during the year for $10,000. It had been depreciated by 19,600. Point number 3 है additional machinery was purchased at a cost of 35,000. There is no depreciation charge in the year of acquisition. Point number 4 है there were no acquisition or disposal of office equipment during the year. तो हमें डेप्रिसिएशन की एक वर्किंग करनी होगी। पॉइंट नंबर वन जो है वो नॉन करंट एसेट से रेलेवेंट नहीं है। Point two non current asset से रेलेवेंट है और प्लांट एंड मशीनरी की बात करता है। पॉइंट थ्री भी मशीनरी की बात करता है। पॉइंट फोर जो है वो बात करता है ऑफिस इक्विपमेंट की, और ऑफिस इक्विपमेंट के बारे में लिखा हुआ है there were no acquisition or disposal of office equipment during the year. तो ऑफिस इक्विपमेंट से रेलेवेंट जो डिप्रिसिएशन है ना वो बड़ा आसान है हमारे लिए आइडेंटिफाई करना। ऑफिस इक्विपमेंट देखिए स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन पे 2011 में ऑफिस इक्विपमेंट की वैल्यू 38355 थी और 2012 में ऑफिस इक्विपमेंट की वैल्यू 34519 हो गई है, यानी कि कम हुई है। अब अगर कोई एडिशन नहीं है, कोई डिस्पोजल नहीं है, किसी किस्म की कोई परचेज़ नहीं है, कोई सेल नहीं है, और फिर भी अगर ऑफिस इक्विपमेंट की वैल्यू कम हो रही है तो वो डिप्रिसिएशन की वजह से हुई होगी। आप चाहें तो ऑफिस इक्विपमेंट का टी अकाउंट भी बना सकते हैं। ऑफिस इक्विपमेंट का अगर नेटबुक वैल्यू का हम टी अकाउंट बनाते हैं, अगर बनाना चाहो तो, कंपलसरी नहीं है, अ, तो आपका ऑफिस इक्विपमेंट का जो टी अकाउंट नज़र आएगा वो कैसा नज़र आएगा, मैं सिर्फ यहाँ पर बना देता हूँ। देखिए आपका जो ब्रॉड डाउन होगा वो ब्रॉड डाउन आपका 38355 होगा। फिर आपको कैरी डाउन दिया हुआ है, कैरी डाउन आपका 34519 होगा। और अगर आप बैलेंसिंग फिगर निकालते हो, क्योंकि हर टी अकाउंट के डेबिट्स और क्रेडिट्स इक्वल होने चाहिए, तो ये जो आपके पास 38355 है, अगर ऑफिस इक्विपमेंट का नेट बुक वैल्यू का अकाउंट बनाया हुआ हो तो यहाँ पर डिप्रिसिएशन आया करती है, लिहाजा 3836 की ऑफिस इक्विपमेंट की डिप्रिसिएशन होगी। ठीक है, ऑफिस इक्विपमेंट का नेट बुक वैल्यू वाला जो अकाउंट होता है, आपने नॉन करंट एसेट्स के चैप्टर में पढ़ा होगा, ब्रॉड डाउन यहाँ पर, कैरी डाउन यहाँ पर, डिप्रिसिएशन यहाँ पर, कोई एडिशन है तो यहाँ पर, कोई डिस्पोजल है तो यहाँ पर। लेकिन इस सवाल में किसी किस्म का कोई एडिशन या डिस्पोजल है ही नहीं।
और अगर सिंपली अगर आप आसान से आसान सा काम करना चाहो, आपने वर्किंग ज़रूर शो करनी है, जो मैं आपको आंसर फाइल दूंगा उसे फॉर्मेट देखिएगा। आप सिर्फ यहाँ पे लिख दोगे 38355 और 34519 का डिफरेंस, ठीक है। ये हमारे पास ऑफिस इक्विपमेंट की डेप्रिसिएशन आ गई। अच्छा, ऑफिस इक्विपमेंट के बाद दूसरी जो हमारे पास चीज़ है वो है प्लांट एंड मशीनरी। हाँ, प्लांट एंड मशीनरी की हमें हो सकता है कि छोटी सी वर्किंग करनी पड़े, तो मैं एक काम करता हूँ कि प्लांट एंड मशीनरी की कुछ वर्किंग करते हैं, ठीक है। और प्लांट एंड मशीनरी की यहाँ पर मैं एक वर्किंग करता हूँ आपके साथ यहाँ पर, ठीक है। प्लांट एंड मशीनरी का मैं टी अकाउंट बनाता हूँ, प्लांट एंड मशीनरी या पी एन एम लिख देते हैं, plant and machinery book value का अकाउंट बनाता हूँ। देखिए इसका एक ब्रॉड डाउन होगा, और ब्रॉड डाउन जो प्लांट एंड मशीनरी का है वो 64900 है, ठीक है ना। इसका एक कैरी डाउन होगा, कैरी डाउन जो है वो 82,500 है। अच्छा, ये याद रहे प्लांट एंड मशीनरी या किसी भी फिक्स एसेट के दो तरह के अकाउंट्स बनते हैं। एक अकाउंट वो होता है जो आप कॉस्ट पे बनाते हो, और जब आप कॉस्ट पे अकाउंट बनाते हो तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का सेपरेट अकाउंट बनाते हो, ठीक है। और एक वो अकाउंट होता है जिसमें आप नेट बुक वैल्यू पर प्लांट एंड मशीनरी का अकाउंट बनाते हो। तो मैं नेट बुक वैल्यू वाला अकाउंट बना रहा हूँ। ये दो वैल्यूज़ कहाँ से आई, सवाल में दी हुई हैं, ब्रॉड डाउन कैरी डाउन दोनों दिए हैं। Now additional information अगर हम देखते हैं तो बोलता है plant and machinery costing 27,500 was sold during the year for 10,000, it had been depreciated by 19,600। यानी कि एक प्लांट एंड मशीनरी, एक प्लांट एंड मशीनरी जिसको आपने 27,500 पे परचेज़ किया था, 27,500 पे परचेज़ किया था, जिसकी एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन, जिसकी एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन 19,600 थी, which means कि जिसकी नेट बुक वैल्यू, जिसकी नेट बुक वैल्यू, जिसकी नेट बुक वैल्यू 7,900 थी, ठीक है ना। I repeat, एक प्लांट एंड मशीनरी जिसकी कॉस्ट 27,500, जिसकी एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन 19,600, तो फिर उसकी नेट बुक वैल्यू 7,900, और इसको आपने कितने में बेचा, इसको आपने बेचा है 10,000 में। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपको डिस्पोजल पर क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ। प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल क्या है, 10,000 माइनस 7,900, यानी कि 2,100 का प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल है। आपने इसको बेचा और इस पर आपने जो है वो प्रॉफिट अर्न किया। कॉस्ट 27,500, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन 19,600, तो नेट बुक वैल्यू 7,900 हुई। इसको आपने 10,000 में बेचा तो 2,100 का आपको प्रॉफिट हुआ।
नेट बुक वैल्यू 7900 की है। जब हम नेट बुक वैल्यू वाला अकाउंट बनाते हैं और कोई चीज़ डिस्पोज ऑफ करते हैं तो हम उसकी यहाँ पर net book value credit side पर लिखते हैं, अपने बुक से उसको नेट बुक वैल्यू पर निकालते हैं, बुक से हटाते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा additional machinery was purchase at a cost of 35,000, there is no depreciation charge in the year of acquisition. यानी कि आपने एक परचेज भी करा है, एडिशन भी करा है, प्लांट एंड मशीनरी का अकाउंट डेबिट, बैंक का अकाउंट क्रेडिट, और वो आपने करा है कितने का, 35,000 का। तो जब आप परचेजेस करते हो तो प्लांट एंड मशीनरी के अकाउंट को डेबिट करते हो। अब अगेन अगर हम बैलेंसिंग फिगर निकालें, अगर हम बैलेंसिंग फिगर निकालें वो डेप्रिसिएशन का अमाउंट होगा, जो बैलेंसिंग फिगर होगा वो डेप्रिसिएशन का अमाउंट होगा, और वो आ रहा है 9,500। ये डेप्रिसिएशन एक्सपेंस है, ठीक है जी, ये हमारा डेप्रिसिएशन एक्सपेंस का अमाउंट है। तो plant and machinery, plant and machinery जो है ना, इसके डेप्रिसिएशन की वैल्यू है 9,500, ठीक है जनाब, सही हो गया। तो आपने जितने भी नॉन कैश एक्सपेंसेस हैं ना उसको ऐड करना होता है। Depreciation is a non cash expense, इसको मैंने ऐड कर दिया। अच्छा, फिर इसी तरह से प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल को हम माइनस करेंगे। प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल को माइनस क्यों करेंगे? क्योंकि प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल जो है ना वो ऊपर वाले प्रॉफिट्स में शामिल होगा। और मैंने इसका फॉर्मेट भी दिया है, बेसिक लेक्चर भी डिस्कस किया है। प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल को हम हमेशा माइनस करते हैं, तो प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल की वर्किंग से इक्कीस सौ रुपये का प्रॉफिट था, ये हमें माइनस करना पड़ेगा बिकॉज वो इसमें एडेड है। जितना हमें कोई फिक्स एसेट बेचकर पैसा रिसीव हुआ है, कैश रिसीव हुआ है, वो हम कैश फ्लो स्टेटमेंट में ऐड करते हैं, लेकिन उसके प्रॉफिट को हटाते हैं क्योंकि profit is not equivalent to cash inflow. यानी कि अगर आपको इक्कीस सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि इक्कीस सौ रुपये का कैश इनफ्लो हुआ है आपको। हमें तो कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना है ना। अच्छा, दूसरी कुछ करंट एसेट्स की और करंट लाइबिलिटीज़ की एडजस्टमेंट्स होती हैं। अगर आप सवाल देखते हो तो आपकी जो इन्वेंट्री की वैल्यू है वो इंक्रीज़ हो रही है। इंक्रीज़ इन इन्वेंट्रीज हमेशा माइनस होता है, इंक्रीज़ इन इन्वेंट्री हमेशा माइनस होता है, ठीक है ना। तो इंक्रीज़ इन इन्वेंट्री कितना है ये देख लेते हैं। इंक्रीज़ इन इन्वेंट्री हमेशा माइनस होता है और इंक्रीज़ है 18758 और 16521 का डिफरेंस, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर रिसीवेबल्स हैं। रिसीवेबल्स की अगर हम बात करते हैं तो रिसीवेबल्स में भी इंक्रीज़ है। Increase in any current asset जो है वो माइनस होता है। इंक्रीज़ इन रिसीवेबल्स और इंक्रीज़ इन रिसीवेबल्स जो है वो कितना होगा? इंक्रीज़ इन रिसीवेबल्स जो है वो one seven six two three, one seven six two three और वन टू फाइव वन सेवन का डिफरेंस, तो फाइव वन ज़ीरो सिक्स ये हो गया। इसके बाद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को हम लोग कंसिडर नहीं करते हैं क्योंकि यही तो हमें एंड में इवेंचुअल इन दोनों का डिफरेंस आ जाएगा हमारे पास कैश फ्लो स्टेटमेंट में। अच्छा, करंट लाइबिलिटीज़ में हमारे पास इंक्रीज इन ट्रेड पेबल्स है, इंक्रीज इन पेएबल्स है और increase in any current liability जो है उसको हम ऐड करते हैं तो जो डिफरेंस आ रहा है वो टू टू सेवन फाइव एट और वन एट सिक्स फाइव फोर का डिफरेंस आ रहा है, यानी कि फोर वन ज़ीरो फोर। ठीक है जनाब, तो इन सारी चीज़ों को पहले तो हम नेट कर देते हैं, फोर टू फाइव फोर फाइव, सही है। उसके बाद आपने जितना इंटरेस्ट पे किया है और जितना टैक्स पे किया वो यहाँ से माइनस होगा, तो हमारे पास net cash flow, net cash flow from operating activities आ जाएगा। तो अब हमने इंटरेस्ट कितना पे किया ये कैसे मालूम होगा, या हमने टैक्स कितना पे किया ये कैसे मालूम होगा? देखिए आपके पास टैक्सेशन की लायबिलिटी आ रही है, दो हज़ार ग्यारह में लायबिलिटी फोर्टी टू हंड्रेड थी, दो हज़ार बारह में फाइव थ्री फाइव ज़ीरो है, और आपका जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है ना उसमें फॉर द ईयर टैक्स का एक्सपेंस आ रहा है फाइव थाउजेंड एंड एट हंड्रेड का। ठीक है, अच्छा, तो इसका मतलब ये हो गया कि हम एक टैक्स का, टैक्स पेएबल का टी अकाउंट बना लेते हैं। अगर हम टैक्स पेएबल का टी अकाउंट बनाते हैं, इस तरह का हमारा ये टैक्सेशन का या टैक्स पेएबल का टी अकाउंट होगा। टैक्स पेएबल, टैक्स पेएबल का टी अकाउंट होगा। ठीक है, एक जगह आएगा हमारे पास ब्रॉड डाउन और हमारी ओपनिंग टैक्स लायबिलिटी फोर्टी टू हंड्रेड है। एक जगह आएगा हमारा कैरिड डाउन, हमारी क्लोजिंग लायबिलिटी फाइव थ्री फाइव zero है। फॉर द ईयर जो टैक्सेशन का एक्सपेंस है वो फिफ्टी एट हंड्रेड है, इसकी एंट्री हुई होगी टैक्स एक्सपेंस डेबिट फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड और tax payable, tax payable credit five thousand and eight hundred. ठीक है, और डिफरेंस है हमारे पास ये पता चल जाएगा कि हमने बैंक से कितना टैक्स पे किया है। इन दोनों को हम ऐड करते हैं, ये दस हज़ार बनता है, ये साइड भी दस हज़ार होनी चाहिए। दस हज़ार में से हमने फाइव थ्री फाइव ज़ीरो माइनस कर दिया, यानी कि फोर सिक्स फाइव ज़ीरो की पेमेंट करी होगी। इसको समझने का एक और तरीका भी है, ज़रा गौर से सुनिएगा। साल के शुरू में फोर थाउजेंड एंड टू हंड्रेड पे करने थे, पेएबल थे, पेएबल थे।
ड्यूरिंग the year 5800 का मज़ीद टैक्स एक्सपेंस हुआ जिसको मुझे पे करना है, यानी कि टोटल मुझे 4500, 4200 और 5800 टोटल ये अमाउंट पे करना है। 4200 पिछले सालों का, 5800 करंट साल का। इसमें से मैंने कुछ पे किया होगा और सवाल हमें ये बता रहा है कि 5350 अभी भी पे एबल है साल के आखिर में, यानी कि बच गया है, बकाया है, पे करना है, तो पे कितना किया होगा 4650। इस तरह से भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो टैक्स का एक्सपेंस आपने जो पे किया वो आ गया। अच्छा जी, इंटरेस्ट एक्सपेंस कैसे आएगा? इंटरेस्ट एक्सपेंस के लिए भी हमें एक छोटी सी वर्किंग करनी पड़ेगी। डिबेंचर्स है हमारे पास दो हज़ार और ग्यारह में पचास हज़ार और दो हज़ार बारह में तीस हज़ार और चार परसेंट डिबेंचर्स पर इंटरेस्ट पे होता है। और 2020 ये जो लिखा हुआ है इसका मतलब ये है कि साल 2020 में डिबेंचर्स जो है वो रिडीम होंगे। अच्छा, यहाँ पर और नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है the debentures were redeemed at par, यानी कि ड्यूरिंग the year जो है ना कुछ डिबेंचर्स पार में रिडीम हो गए। और फाइनेंस कॉस्ट, फाइनेंस कॉस्ट जो 1600 लिखी हुई है ना, ये इंटरेस्ट की अमाउंट होती है, इंटरेस्ट एक्सपेंस की अमाउंट होती है। फाइनेंस कॉस्ट 1600 का मतलब है कि ड्यूरिंग the year का जो इंटरेस्ट है वो 1600 रुपये बना है और इसका किसी भी तरह से करंट लाइबिलिटीज़ में पेएबल नहीं आ रहा। इसका मतलब मैंने ये पूरा का पूरा 1600 का अमाउंट जो है वो पे कर दिया होगा। तो अगर ऐसा होगा तो अब हमारे पास जो है वो net cash from operating activities आ सकता है और वो होगा हमारा 36295। ये हमारा पहला पार्ट सॉल्व हुआ। मैं चाहूँगा कि आप लोग बेसिक जो मैंने कैश फ्लोज के लेक्चर्स बनाए हैं उसको भी देखें, फॉर्मेट को देखें, सवाल की पीडीएफ और Question के आंसर की पीडीएफ सामने रखकर इस लेक्चर को देखिएगा आराम से। ये मैंने इसका पार्ट ए सॉल्व किया है सिर्फ। अच्छा जी, पार्ट ए हमने सॉल्व किया जो कि 16 मार्क्स का था। पार्ट बी पर आते हैं, prepare a statement of cash flows for the year ended 30 April 2012 in accordance with IAS। Again मैं फॉर्मेटिंग का थोड़ा कम ख्याल रखूँगा, लेकिन आप लोगों के साथ पार्ट बी भी मैं सॉल्व करता हूँ जो कि 13 मार्क्स का पार्ट है। ठीक है, तो पार्ट बी लेट से मैं इसको थोड़ा सा वर्किंग को नीचे ले जाता हूँ और मैं यहाँ पर सॉल्व करता हूँ। अब हमें main statement of cash flow बनाना है। स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज में हम जो है वो हेडिंग डालेंगे statement, statement of cash flows for the year ended 30 April 2012, वो आप डाल लीजिएगा। हम स्टार्ट करेंगे cash flow from operating activities से। Cash flow from operating activities जो हमने ऊपर कैलकुलेट करा था पार्ट नंबर ए में, और हमने cash flow from operating activities calculate करा था 36295। ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद हम करेंगे cash flows from investing activities. Cash flows from investing activities भी फॉर्मेट के हिसाब से आपके पास मौजूद है कि उसमें क्या-क्या आता है। उसमें आ सकता है आपका परचेज ऑफ मशीनरी। इस सवाल में, इस सवाल में आपने एक मशीनरी परचेज करी है, मशीनरी आपकी इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टमेंट के लिए आपने पेमेंट करी है और बुलेट नंबर थ्री कहता है कि आपने पैंतीस हज़ार की मशीनरी परचेज़ करी थी तो पैंतीस हज़ार की पेमेंट हुई। नेगेटिव में इसलिए लिखा क्योंकि ये मैंने पेमेंट करी है। दूसरी चीज़ होगी proceeds from sale of machinery, यानी कि आपने कुछ जो मशीनरी बेची थी उसको बेचने की वजह से कुछ पैसे आए, कुछ प्रोसीड्स आई और वो प्रोसीड्स कितनी आई, दस हज़ार। बुलेट नंबर टू में लिखा हुआ है। ये याद रहे कि यहाँ पर प्रॉफिट नहीं लिखा जाता, प्रॉफिट का रिवर्सल यहाँ पर हो जाता है। प्रॉफिट ऑन डिस्पोजल को हम जो है वो वापस से प्रॉफिट्स में से माइनस कर देते हैं और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम जो proceeds from sale of machinery है उसको लिख देते हैं ताकि जो मशीन की बेचने की वजह से पैसा आया वो आ जाए। तो इस सवाल में दो ही इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ की चीज़ें हैं, इन दोनों को नेट किया, नेगेटिव पच्चीस हज़ार आता है। अच्छा जी, cash flow from investing activities के बाद इसके बाद क्या होगा, cash flows, cash flows from financing activities. अच्छा जी, cash flows from financing activities में अगर कोई शेयर्स बेचे हैं, अगर कोई डिबेंचर्स हैं, उनकी सारी चीज़ें आती हैं। तो हमने कुछ डिबेंचर्स रिडीम किए हैं, यानी कि रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स है हमारे पास। रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स कैसा है, बुलेट नंबर वन में लिखा हुआ था the debentures were redeemed at par. देखो यहाँ पर आपके पास डिबेंचर्स लिखे हुए आ रहे हैं, साल के 2011 में यानी कि साल के शुरू में पचास हज़ार पर थे, 2012 में यानी कि साल के आखिर में तीस हज़ार पर है। इसका मतलब बीस हज़ार से ये वैल्यू कम हो रही है। बीस हज़ार से वैल्यू कम होने का मतलब यह है कि डिबेंचर्स क्या होता है, आपकी लाइबिलिटी होती है, आपने लोगों से लोन लिया हुआ था, लिया हुआ होता है। पचास हज़ार का लोन साल के शुरू में था, साल के आखिर में तीस हज़ार का लोन है। इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि मैंने जो है ना वो डिबेंचर्स रिडीम किए हैं, यानी कि लोगों को पैसे वापस दे दिए हैं उनके। साल के शुरू में पचास हज़ार का उधार था, साल के आखिर में तीस हज़ार का उधार है, यानी कि मैंने बीस हज़ार लोगों को वापस करे होंगे, लोगों को वापस करे होंगे तो मेरे पास से गए होंगे। इसके अलावा आप देख लें कि किसी और तरह की इक्विटी में कोई मूवमेंट है। हाँ, ऑर्डिनरी शेयर कैपिटल बीस हज़ार से चेंज हो रहा है, शेयर प्रीमियम चेंज हो रहा है, रिटेन अर्निंग्स चेंज हो रहा है। अच्छा, रिटेन अर्निंग्स तो चेंज होता है प्रॉफिट्स की वजह से। कैसे? देखो आपके पास ओपनिंग रिटेन अर्निंग्स कितना है, one seven eight nine eight, और आपने during the year two seven one four eight का जो प्रॉफिट कमाया वो ऐड करो तो देखो आप four five zero four six पे पहुंच रहे हो। One seven eight nine eight opening retain earnings है, ड्यूरिंग द ईयर का profit two seven one four eight है, इसको ऐड किया तो क्लोजिंग रिटेन अर्निंग्स यानी कि four five zero four six पर आप पहुंच गए।
लेकिन ये जो ऑर्डिनरी शेयर कैपिटल या ये जो शेयर प्रीमियम इंक्रीज़ हो रहा है, ये नए शेयर्स के इशू करने की वजह से इंक्रीज़ होता है। यानी कि आपके पास कुछ प्रोसीड्स फ्रॉम शेयर इशू भी है। आपने शेयर्स इशू करे और उसकी वजह से जो पैसे आए। अच्छा, कितने पैसे आए? आपने जो शेयर्स इशू करे हैं उसके बाद आपका शेयर कैपिटल और शेयर प्रीमियम टोटल 78,000 पर है, 60 और 18 यानी कि 78,000, और शुरू में ये कितना था, 48,000 पर था। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपने जो शेयर्स इशू करे हैं उससे आपको 30,000 रुपये रिसीव है। इसको आप नेट ऑफ कर दो, ठीक है जी। चलो जी, ये पैसे भी आपके पास रिसीव हुए होंगे आपको। तो ऑपरेटिंग एक्टिविटीज़ भी आ गई, इन्वेस्टिंग भी आ गई, फाइनेंसिंग एक्टिविटीज़ भी आ गई, ठीक है। और अगर हम लाइन बाय लाइन देखें तो नॉन करंट एसेट्स की एडजस्टमेंट्स हमने करी थी, रिसीवेबल्स इन्वेंट्रीज़ की एडजस्टमेंट्स करी थी, पेबल्स की टैक्सेशंस की एडजस्टमेंट्स करी थी, आ, हमने डिबेंचर्स की एडजस्टमेंट्स करी, हमने ऑर्डिनरी शेयर कैपिटल की एडजस्टमेंट्स कर ली। तो मेरे ख्याल में सारी एडजस्टमेंट्स हो चुकी हैं। हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि हमारे पास ये सारी एडजस्टमेंट्स के बाद net increase in cash and cash equivalent कितना आ रहा है। तो इसका आंसर आपके पास जो है ना वो इन सबको नेट करते हैं तो 21295 आ रहा है, ठीक है जी, 21295 आ रहा है। अच्छा जी, अब आप क्या करोगे, आप ये देखोगे cash and cash equivalents at start कितना था और cash, cash and cash equivalents at start कितना था। Cash and cash equivalent at start 6459, तो अब cash and cash equivalents at end, at end of year, जो साल के शुरू में आपके पास कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स थे, ड्यूरिंग the year जो कैश आया वो उसमें ऐड करते हैं तो हमारा आंसर 27754 बनता है। और देखें ये इससे टैली करेगा। यहाँ पर देखें closing cash and cash equivalents भी 27754 ही हैं। तो ये आपका कैश फ्लो स्टेटमेंट बन जाता है और आपका जो ओपनिंग था वो क्लोजिंग से टैली कर रहा है। ये आपका पार्ट बी हो गया, ठीक है जी। अच्छा जी, इसके अलावा आपके पास पार्ट ए पार्ट बी के बाद कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। For the year ended 30 April 2011, trade receivables turnover was around 20 days and trade payables turnover was 25 days. All sales and purchases are made on credit. सारी सेल्स और परचेजेस क्रेडिट पर होती है। 2011 में रिसीवेबल टर्नओवर 20 दिन था और पेएबल टर्नओवर 25 दिन था।
रिसीवेबल टर्नओवर 20 दिन होने का मतलब यह है कि मैं अपने रिसीवेबल्स को ऑन एन एवरेज, मेरे रिसीवेबल्स मुझे ऑन एन एवरेज 20 दिन बाद पैसे पे करते थे। और पेएबल टर्नओवर 25 दिन का मतलब यह है कि ऑन एन एवरेज मैं अपने क्रेडिटर्स को या पेएबल्स को 25 दिन बाद पेमेंट करता हूँ। यानी कि ये थोड़ा सा सवाल जो है ना, यहाँ पर ये रेशियो से रेलेवेंट सवाल आ रहा है। सवाल सी वन है, calculate both the trade receivables turnover and trade payable turnover for the year ended 30 April 2012। Receivables turnover और पेएबल टर्नओवर का रेशियो कैलकुलेट करना है। रिसीवेबल्स टर्नओवर कैसे कैलकुलेट होता है, चलें यहाँ पर कैलकुलेट कर देते हैं, आ, बल्कि यहीं कर देते चलें। रिसीवेबल टर्नओवर इन डेज अगर हमें कैलकुलेट करना होता है तो हम जो है वो <clears throat> receivables की वैल्यू लेते हैं। रिसीवेबल्स, ट्रेड रिसीवेबल्स हमारे कितने हैं, 17623, उसको सेल्स से डिवाइड करते हैं। सेल्स कितनी है, 396672 और 365 से मल्टीप्लाई करते हैं। रिसीवेबल्स की वैल्यू है 17623। फॉर्मूला होता है रिसीवेबल्स की वैल्यू यानी कि 17623 डिवाइडेड बाय सेल्स की वैल्यू यानी कि 396672 मल्टीप्लाइड बाई 365 यानी कि number of days in a year. तो आंसर 16.22 आ रहा है, ठीक है। 17623 डिवाइडेड बाई 396672 मल्टीप्लाइड बाई 365, 16.22 डेज। अच्छा, पेएबल डेज कैलकुलेट कर लेते हैं। पेएबल टर्नओवर भी कैलकुलेट करना था अगेन, उसके लिए आप पेएबल्स के अमाउंट को, पेएबल्स का अमाउंट कितना है, ट्रेड पेएबल्स हमारे पास आ रहे हैं 22758, 22758 हमारे पास पेएबल्स आ रहे हैं। पेएबल्स के अमाउंट को हम लोग डिवाइड करते हैं क्रेडिट परचेजेस से। अच्छा, अब यहाँ पर क्रेडिट परचेजेस कैसे कैलकुलेट होगी, देखिए क्रेडिट परचेजेस हमें कैलकुलेट इस तरह से करनी पड़ेगी, opening stock of finish goods plus purchases minus closing stock of finish goods is equals to cost of goods sold. ये अब हम सब, हम सब जानते हैं। तो इस हिसाब से purchases is equals to, purchases is equals to cost of goods sold plus closing stock of finish goods minus opening stock of finished goods. तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में अगर हम closing stock of finish goods को ऐड करते हैं और opening stock of finish goods को माइनस करते हैं तो हमारी परचेजेज आ जाती हैं। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है 259329, 259329, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है 259329, मैंने यहाँ पर ये फार्मूला बार में 259329 लिखा। इस पे हमें ऐड करना होगा क्लोजिंग। क्लोजिंग कितना है, क्लोजिंग है हमारा इन्वेंट्री का, अगर क्लोजिंग देखते हो 18758 और ओपनिंग अगर माइनस करते हो जो कि 16521 है, तो हमारे पास 261, अ, मेरे ख्याल में एक minute, closing stock of finish goods 259, ये कॉस्ट ऑफ सेल्स 259329 ही है ना, हाँ 259329 है, ठीक है।
Add closing stock of finish goods. Closing stock of finish goods हमारे पास 18758 है, 18758 है, और opening stock of finish goods 16521 है, 16521 है। तो हमारे पास 261566 जो है वो हमारे पास, अ, परचेजेस की वैल्यू आती है। अब हम क्या करेंगे, हम अपने पेएबल्स को, पेएबल्स हमारे कितने हैं, हमारे पेएबल्स हैं 22758, 22758, उसको डिवाइड कर देंगे <clears throat> purchases से और मल्टीप्लाई कर देंगे 365 से, तो ये आ रहा है 31.76 या 32 अप्रॉक्सीमेटली डेज। टू में बोलता था comment on the change in the receivable turnover, comment on the change in the payable turnover, इनके बारे में कमेंट लिखो। तो रिसीवेबल टर्नओवर पहले 20 दिन थे पिछले साल तक, अब वो हो गए 16 दिन। तो कमेंट हम क्या लिख सकते हैं, the receivable turnover days has reduced, debts are being paid faster. ठीक है, या आप ये भी लिख सकते हो कि जो improved cash flows, improved cash flows, cash flows भी इम्प्रूव हो गए, ठीक है ना। उसके बाद पेबल्स के, के लिए क्या लिख सकते हो, the payable, payable turnover days बढ़ गए ना, अब तकरीबन 31-32 डेज में पैसे पे करते हो, पहले 25 दिन में अपने पेबल्स को पैसे करते थे। अच्छा, ये जो एरिया है ना, ये रेशोज़ के चैप्टर से लिंक्ड है, तो जब आप रेशोज़ पढ़ोगे तो फिर ये आराम से आप डिस्कस कर सकते हो। रेशोज़ के भी बेसिक लेक्चर में मैंने ये चीज़ें डिस्कस करी हैं। तो हम लिख सकते हैं the payable turnover days has increased, the company is taking longer to pay its debts, ठीक है ना। और साथ में ये लिख सकते हो इम्प्रूव्ड कैश फ्लोज। अच्छा, अब इम्प्रूव्ड कैश फ्लोज क्यों लिखा? रिसीवेबल जितना जल्दी पैसा पे करेंगे उतना जल्दी हमारे पास पैसा आएगा, हमारे लिए अच्छा है और हमारे कैश फ्लो इम्प्रूव होंगे क्योंकि पैसा जल्दी रिसीव हो रहा होगा। पेएबल को जितनी देर से हम पैसा पे करेंगे उतनी देर से हमारे पास पैसा जाएगा एंड देयरफॉर उतना बेहतर हमारा कैश फ्लो होगा। तो अब आप इस सवाल को ज़रा काइंडली अच्छे से दोबारा से देखकर सॉल्व करें और अगर कोई Question हो तो मुझसे पूछें।